कोटा में तीन छात्रों ने आत्महत्या कर लिया, ऐसा मीडिया का कहना है। बाकी ये अभी संदेहास्पद स्थिति में तीन लाश मिली और क्या रीजन था अभी पोस्टमार्टम। अंकुश के मामा के साथ हूँ और उनके कुछ परिजन हैं, यहाँ और भी लोग हैं, उनके घर पे आए हुए हैं। तो मैं जानना चाहूँगा कि क्या स्थिति थी, कब बात हुई और कब ऐसा पता चला कि मृत्यु हो गई है, कब ऐसा सर पता चला? सबसे पहले क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम चंद्रकिशोर है।
कब सर पता चला और उससे पहले कब बात हुई थी आपकी?
साढ़े बारह बजे दिन में लगभग पता चला कि अंकुश ने सुसाइड कर लिया है।
जी।
बट उससे पहले सात साढ़े सात बजे उसकी माँ से उसकी बातचीत हुई थी। उस समय वो सही था और बोल रहा था कि मैं कोचिंग क्लास के लिए जा रहा हूँ। बात कर और प्रतिदिन सुबह शाम मदर से बात होती थी। सारा लड़का बहुत मेधावी था, सब चीज़ था। पिछले 2018 से वहीं रह के वो पढ़ाई कर रहा था और बहुत मिलनसार लड़का था। उसके किसी से ना कोई दुश्मनी थी, कुछ नहीं थी। फिर पता नहीं ये इतना बड़ा कदम कैसे उठाया कि ये कोई अनहोनी घटना है, किसी के द्वारा कराया गया, क्या हुआ, ये तो एक जांच का विषय है। बस।
सर कहा जा रहा है सुसाइड, तो क्या लगता है आपको?
वो सुसाइड की तो कर नहीं सकता है और सुसाइड एक दिन में लोग नहीं कर पाता है। उसके लिए लोग बहुत प्लानिंग करता है, सब चीज़ करता है। और मॉर्निंग में जब साढ़े सात बजे उससे बातचीत हुई, वो लड़का नॉर्मल था। उससे एक दिन पहले रात में ग्यारह बजे रात तक बातचीत हुई है, सब वो नॉर्मल था। फिर अचानक ये मैसेज मिला तो ये तो बहुत बड़ा शौक का और संदेहास्पद लग रहा है कि किस कंडीशन में उसकी मृत्यु हुई, क्या हुई।
अभी सर आपको वहाँ से बातचीत हो रही है तो क्या क्या सब पता चल रहा है अभी?
अभी तो बातचीत हो रही है, उसको पोस्टमार्टम के लिए रखा गया है। अभी अभी उसका पोस्टमार्टम होगा, फिर उसके बाद बॉडी हमको दिया जाएगा, फिर हम लोग कोटा से बॉडी को triveniganj लाएंगे।
तो मतलब जैसे ही बॉडी आपको सुपुर्द किया जाएगा वहाँ पे, उसके बाद वहाँ से फिर लाश लेके आ
जी, उसके बाद हम लोग उस बॉडी को लेकर के triveniganj के लिए रवाना होंगे। वहाँ आदमी मेरा परिजन सब पहुँचा हुआ है, सब वो बॉडी लेकर के वो triveniganj जाए।
एक चीज़ सर मैं जानना चाहूँगा, स्टूडेंट होते हैं, ढेर सारा डिप्रेशन भी होता है, तो क्या डिप्रेशन में भी थे क्या वो? कुछ ऐसा
जी नहीं, वो डिप्रेशन था ही नहीं उसके पास। टेंथ में पिछले ईयर वो टेंथ का उसका रिजल्ट आया है, नाइन्टी परसेंट प्लस था, बहुत मेधावी लड़का था।
नाइन्टी प्लस परसेंट था।
हाँ, नाइन्टी, नाइन्टी प्लस था उसके पास नंबर, सारा चीज़ था बहुत। जबकि कोरोना काल में बहुत बच्चे का पढ़ाई भी डिस्टर्ब हुआ, बट वो इतना मेहनत से पढ़ा कि नाइन्टी प्लस उसको परसेंटेज मार्क भी आया। फिर वो डिप्रेशन में क्यों जाएगा, बहुत ही अच्छा लड़का था, नीट का तैयारी करता था।
कुछ ऐसा बात सर जो मम्मी पापा को बताता हो कि नहीं इससे झगड़ा हुआ है या फिर कुछ ऐसा, ऐसा भी था क्या कुछ?
जी नहीं, ऐसा कहीं कुछ नहीं था। और एक लड़का और जो सुसाइड किया है वो भी उसका मित्र था।
अच्छा अच्छा।
दोनों बहुत ही अच्छे मित्र थे जैसा पता चल रहा है, और दोनों एक साथ सुसाइड किया तो ये समझ से परे लग रहा है कि ऐसा क्यों किया, एक साथ कैसे हो सकता।
एक साथ कैसे हो सकता है? और एक बाहर के भी लड़के हैं, बिहार से बाहर।
हाँ, एक बाहर के भी हैं तो वो दूर है, लेकिन ये दोनों तो एक ही बिल्डिंग में रहते थे ना, और दोनों एक ही समय में एक ही समय में सुसाइड किया, तो ये बहुत बड़ा शौक का विषय है।
बिल्कुल बिल्कुल शौक का विषय है। मैं परिजन से और बात नहीं करूंगा क्योंकि ये स्थिति आप भी जान सकते हैं कैसी होगी, घर वालों के साथ क्या बीत रहा होगा घर वालों पे। बाकी हमारे साथ डॉक्टर इंद्रभूषण जी हैं, आप उनके मौसा जी हैं।
मौसा जी।
एक चीज़ बताइए, कब पता चला आपको?
हमको बारह बजे बारह बजे पता चला।
बारह बजे पता चला।
जी जी हाँ।
आपने क्या सब किया फिर?
उसके बाद मैं यहाँ पर आया, सभी लोग शोकाकुल थे, वहाँ से बात होती रही सब जगह, हर आदमी परेशान ही रहे। हम लोग तो ये सोच के हैरान है, जो लड़का था आठ दिन दस दिन पहले मिल के गया कि मौसा जी जा रहे हैं पढ़ने के लिए, तो हम भी आशीर्वाद दिए जाओ अच्छे से पढ़ना। उसके बाद अचानक खबर मिली तो हम लोग विश्वास ही नहीं हुआ। जो लड़का इतना जिंदा दिल था, हर वक्त हंसने वाला, बोलने वाला, खेलने वाला, वो लड़का कहीं से भी हमको नहीं लगता, जो बचपन से हम उसको गोदी में खिलाए हैं, हमको नहीं लग, किसी भी तरह से नहीं लगता वो आत्महत्या। कहीं ना कहीं ये बड़ी साजिश है और ये बड़ी जांच का विषय है और इस पर गहन जांच होनी चाहिए, क्योंकि इस एरिया के त्रिवेणी मंडल के लगभग दो चार सौ छात्र रहते हैं, एक आध नहीं, हमको लगता है दो सौ से ऊपर ही लड़के लड़कियाँ वहाँ रहते, बड़ा सपना लेके माँ बाप लाखों करोड़ों ज़मीन बेच के, गहना बेच करके, चोरी जैसे होता है उस बच्चे को भेजते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर
अच्छा, कोटा में ऐसा बहुत सारा घटना देखा गया है अभी तक में। triveniganj के बहुत सारे बच्चे ऐसे, मतलब कुछ सुसाइड का केस आया है, कुछ ऐसे आ, मतलब संदेहास्पद स्थिति में ढेर सारे लाश अभी तक में देखा गया है।
जी जी हाँ, ये बहुत दिनों के बाद हुआ है कोटा में।
तो क्या लगता है आप?
हमको लगता है कल जो न्यूज़ चैनल वगैरह देख रहे थे, ये तीन चार, हमको लगता है तीन चार साल के बाद ऐसी घटना हुई है कि एक ही दिन में दो तीन लड़के आत्महत्या कर लिए।
हम्म, हम्म,
खास करके एक ही बिल्डिंग में दो लड़के और दो परम मित्र, दोनों अगर आत्महत्या करते हैं तो ये तो बड़ी सदमे की बात है। और जहाँ तक इस लड़के की बात है, ये कभी डिप्रेशन में जा नहीं सकता इसको, क्योंकि ये शुरू से ही सीबीएसई कोर्स पढ़ा, आई आई एच एस बथनाहा, फिर विद्या विहार, फिर आप कोटा एल एन, तो लगातार लैंग्वेज प्रॉब्लम भी नहीं था इसको ना।
हम्म, हम्म।
कोई बहुत सारे बच्चों को होता है कि चलो हिंदी से अंग्रेजी, फिर वहाँ इसका खुद का सपना था, उसके लिए काफ़ी मेहनत करता था।
होता लैंग्वेज प्रॉब्लम।
और कहीं से भी हमको नहीं लगता कि ये कोई न कोई साजिश है, कहीं ना कहीं कोई बात है।
तो डॉक्टर सबसे बात हुई होगी तो कब तक रिलीफ रिलीफ कर देंगे और कब तक आ जाएगा लाश?
हम, हमको लगता है कि अभी जो तुरंत बात हुई है वहाँ के चिकित्सक से या फिर पुलिस अधिकारी से, उस हिसाब से अभी पोस्टमार्टम एक से एक से दो घंटे के अंदर पोस्टमार्टम के बाद उसको छोड़ दिया जाएगा।
हम्म।
फिर वहाँ से एम्बुलेंस से जयपुर, फिर वहाँ से हवाई जहाज़ से फिर पटना लाया जाएगा।
बिल्कुल, ये बहुत ही बड़ी, बहुत बड़ा घटना है, नेशनल न्यूज़ है। बाकी आपको बता दूं मैं, ये घटना अभी triveniganj में पिछले दिनों भी आ, एक अमित बिहारी नाम के गायक थे जो सुसाइड कर लिए थे, और अभी ये घटना कोटा में आपको तीन बच्चों का सुसाइड का केस आ रहा है जिसमें बिहार के दो बच्चे थे। और मैं अभी triveniganj में, आ, अभी मैं triveniganj में हूँ, अंकुश आनंद, triveniganj में अंकुश आनंद के घर पे हूँ।
अंकुश आनंद के घर पे, अंकुश आनंद।
अभी परिजन से बात हो रही थी, मामा से बात हुई, अभी मौसा जी से बात हुई। बाकी मैं चाहूँगा इसका गहन अध्ययन किया जाए और अच्छे से जांच हो, इस केस का अच्छे से जांच हो। बाकी मैं हुडिंग केस, आप देख रहे थे SM News Live। धन्यवाद।